So hello, नमस्कार डियर फ्रेंड्स एंड स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग सभी। पुनः स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel SA education point पर। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जो हैं present perfect, past perfect and future perfect tenses को डिस्क्रिप्टिव रूप में देखेंगे, है ना, वर्णनात्मक रूप में, by which you can, it is a part of spoken English. Definitely you will learn and you will start speaking English like me. So please watch the video from starting to end, 1, 2, 3, uh, moreover times you want, so that you can get the basic concepts of identification of tenses, uh, of such a tenses and, uh, their structures, and, uh, so many examples are there. So if, uh, anyone is new on the channel, then please, uh, watch the video, like it and subscribe my channel, so that you can get more updates related to communication and uh, spoken. So let's start this video. तो बात करते हैं present perfect, past perfect और future perfect tense की। तो सबसे पहले जो आपका present perfect tense है इसकी बात कर लेते हैं। तो इसकी पहचान, पहचान क्या है इसकी? हिंदी में मुख्य क्रिया के अंत में, है ना, हिंदी के जो सेंटेंसेस हैं उसमें मुख्य क्रिया के अंत में, हिंदी के सेंटेंसेस में मुख्य क्रिया के अंत में, हिंदी के सेंटेंसेस में मुख्य क्रिया के अंत में क्या चुका है, चुकी है या फिर चुके हैं, है ना, ये आ जाता है। हिंदी में मुख्य क्रिया के अंत में चुका है, चुकी है, चुके है आता है। और अंग्रेजी में यदि इसका स्ट्रक्चर की बात करें, यदि इंग्लिश में इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो सबसे पहले क्या आएगा, सब्जेक्ट प्लस हैज़ या फिर have plus third form of main verb plus object. ठीक है, तो ये हो गया। जैसे मान लो वह खाना खा चुका है, है ना, सपोज यदि एक एग्जांपल देखें। अब हैज़ है have क्या है कि जैसे ही she it के साथ तो हैज़ आता है और आई we you दे के साथ have आता है। ही she it के साथ हैज़ या सिंगुलर नेम के साथ has, I we you they या प्लूरल नेम के साथ, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ have. तो सबसे पहले जैसे मैंने लिखा वे, खाना खा चुके हैं। यदि मैंने ऐसा लिखा वे खाना खा चुके हैं तो इसका इंग्लिश में क्या होगा? They have eaten food, they have eaten food, वे खाना खा चुके हैं। क्योंकि यहाँ पर क्या है कि हैव के बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ हुआ है ना, तो इस तरीके से हम लोग जो है present perfect tense को पहचान सकते हैं। एक और एग्जांपल ले लेते हैं। पक्षी आकाश में उड़ चुके हैं। This is the another example, पक्षी आकाश में उड़ चुके हैं। यदि हम इसकी बात करें पक्षी आकाश में उड़ चुके हैं तो इसका क्या हो जाएगा, है ना। यदि इसकी बात करें तो birds have flown, fly flew flown, है ना, वर्ब का थर्ड फॉर्म है, birds have flown in the sky. तो ये चुके वाली चीज़ें हैं ना, चुके हैं, ठीक है। तो पास्ट जो present perfect tense है उसमें ऐसा होता है। Past perfect tense की बात कर लेते हैं। Past perfect tense की बात कर लेते हैं तो Past Perfect tense में बेसिकली क्या होता है, पहचान की बात करें, है ना। यदि Past Perfect tense की बात करें और पहचान की बात करें तो पहचान जो है इसकी उसमें ये है काय में, हिंदी में, हिंदी सेंटेंस में ना, हिंदी वाक्यों में मुख्य क्रिया के अंत में चुका था, चुकी थी या फिर चुके थे, यह आता है, है ना। इन तीनों में से कोई सा भी एक वर्ड चुका था, चुकी थी या चुके थे। और यदि इसके स्ट्रक्चर की बात करें, यदि मैं स्ट्रक्चर की बात करूँ तो सबसे पहले क्या आएगा, सब्जेक्ट प्लस, अब यहाँ पर जैसे ऊपर has have आ रहा था, यहाँ पर क्या हो जाएगा, हेड हो जाएगा, plus V three plus object, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से इसका बनता है। तो बेसिकली क्या होता है कि यहाँ पर यदि हम बात करें, है ना, तो ये क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट मतलब कि सब्जेक्ट मतलब जैसे एक सेंटेंस लिख लेते हैं, हम यात्रा कर चुके थे, या फिर हमने यात्रा कर ली थी, है ना, ऐसा भी बोल सकते हैं। जैसे पक्षी खाना खा चुके, वे खाना खा चुके हैं तो उन्होंने खाना खा लिया है, ऐसा भी बोल सकते हैं। पक्षी आकाश में उड़ चुके हैं तो पक्षी ने आकाश में उड़ लिया है, ऐसा भी बोल सकते हैं। हम यात्रा कर चुके थे या फिर हमने यात्रा कर ली है, ऐसा भी बोल सकते हैं। तो चुके थे आगे है ना, हम यात्रा कर चुके थे, तो इसका क्या आएगा, we have travelled. यदि ट्रेन में यात्रा कर चुके बोलते हैं तो हम we have travelled in the train, ऐसा भी बोल सकते थे। अगला, रीटा बाजार जा चुकी थी। रीटा बाजार जा चुकी थी, है ना, रीटा क्या है, बाजार जा चुकी थी, तो इसका क्या लिखेंगे, रीटा या आर डबल ई टी ए भी लिख सकते हो। Gone, Rita had, go went gone, तो क्या आ जाएगा, गोन, गो का third form gone to the market. Rita had gone to the market. अब बात करें future perfect tense की, है ना, थर्ड जो है वो है future perfect tense. तो हिंदी वाक्यों में क्रिया के अंत में चुका, है ना, इसकी पहचान क्या है, चुका होगा क्रिया के अंत में, मुख्य क्रिया के अंत में, चुकी होगी या फिर चुके होंगे। ये आता है हिंदी वाक्यों में क्रिया के अंत में चुका होगी, चुका होगा, चुकी होगी या फिर चुके होंगे, है ना, ये आता है। और यदि इसमें इंग्लिश में बात करें इसका, है ना, तो इंग्लिश में सेंटेंस का जो स्ट्रक्चर है वो होगा सब्जेक्ट प्लस विल या फिर shall plus have plus V three plus object. देखिए यहाँ पर क्या है, will shall plus have plus V three, है ना, तो चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे, ये आ गया।
फॉर एग्जांपल यदि मैं बात करूँ एक सेंटेंस की जो है हम चाय पी चुके होंगे, हम चाय पी चुके होंगे, है ना। तो चाय पीने के लिए जनरली हम टेक का यूज़ करते हैं क्योंकि गर्म चीज़ है वो, है ना। तो वी शैल, है ना, take the tea. Singular common noun के पहले हमें द का यूज़ करना चाहिए, है ना, तो इसलिए हमने द का यूज़ यहाँ पे किया, we shall take the tea. Second, second क्या, चोर चोरी कर चुका होगा, तो हो जाएगा the thief will, the thief will have stolen. तो कुछ इस तरीके से हम लोग बनाते हैं। तो वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको ऐसी वीडियोस मिलते रहे। तो वीडियो को ध्यान से देखने के लिए आपका बहुत बहुत, आप सभी का धन्यवाद तहे दिल से।